सलमान खान ने Shivani Kumari को दिया बड़ा ऑफर, बैठ गया शिवानी से नफरत करने वालों का कलेजा। ओटीटी नहीं अब टीवी पर छाएगा शिवानी का जलवा। अब सलमान खान के शो Bigg Boss 18 में नजर आएंगी Shivani Kumari. गांव लौटते ही दोबारा आया मुंबई से बुलावा, खुशी से झूम उठे शिवानी के fans. Bigg Boss OTT season 3 में हुआ धोखा, अब शिवानी को सलमान खान दिलाएंगे इंसाफ। Bigg Boss 18 के कंटेस्टेंट की लिस्ट आई सामने, वीडियो में जाने पूरी खबर। Bigg Boss OTT season 3 खत्म हो गया है और सना मकबूल अनिल कपूर द्वारा होस्ट किए जाने वाले इस रियलिटी शो की विनर बन चुकी हैं। अब सभी को इंतजार है Bigg Boss 18 का, जो जल्द ही शुरू होने वाला है। जी हाँ, आपको बता दें कि Bigg Boss 18 के लिए एक बार फिर से एक बहुत बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है। दरअसल मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि सलमान खान ने खुद Shivani Kumari को Bigg Boss 18 के लिए अप्रोच किया है। आपको बता दें कि Shivani Kumari ने जिस तरह से Bigg Boss OTT season 3 में जबरदस्त प्रदर्शन किया और टीआरपी बटोरी, उसे देखते हुए Bigg Boss 18 में Shivani Kumari को लेने का फैसला किया गया है। इसके साथ ही Bigg Boss 18 में शामिल होने वाले कंटेस्टेंट्स की लिस्ट सामने आ चुकी है, जिसे जानकर Bigg Boss के फैंस काफी ज्यादा खुश हैं। जी हाँ, तो क्या है पूरी खबर आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है कि फटाफट से इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि शिवानी से जुड़ी हुई हर छोटी से बड़ी खबर शिवानी के फैंस तक पहुंच सके। और आपको क्या लगता है कि क्या शिवानी जिस तरह से Bigg Boss OTT season 3 में जबरदस्त प्रदर्शन कर चुकी हैं, वैसा ही कुछ वो धमाका Bigg Boss सीजन 18 में करने वाली हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं। बता दें कि Bigg Boss OTT season 3 तो खत्म हो गया है, लेकिन अब सभी की नजरें Bigg Boss 18 पर टिकी हुई हैं। शो के बारे में अपडेट आ रहा है कि इस बार Bigg Boss के घर में जिन कंटेस्टेंट के आने के कयास लगाए जा रहे हैं वो हैं कृतिका मलिक, अर्जुन बिजलानी, करण पटेल, समीरा रेड्डी, सुरभि ज्योति, पूजा शर्मा, शोएब इब्राहिम और दलजीत कौर। इनके अलावा इस लिस्ट में सोशल मीडिया सेंसेशन कहे जाने वाले डॉली चायवाला, अभिषेक मल्हान, मैक्सटर्न, दिग्विजय सिंह राठी और सिवेद तोमर जैसे नाम शामिल हैं। इतना ही नहीं, सबसे हैरान करने वाली बात तो यह है कि इस लिस्ट में Shivani Kumari का नाम भी शामिल है, यानी आने वाले समय में आपको टीवी पर Shivani Kumari नजर आने वाली है। बता दें कि Bigg Boss 18 अक्टूबर के पहले शनिवार को लॉन्च होने वाला है। हालांकि अभी तक इसकी ऑफिशियली डेट अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन ये तय है कि इस बार इस शो को एक बार फिर से सलमान खान होस्ट करने वाले हैं। जानकारी के लिए बता दें कि अधिकतर लोग यही चाहते हैं कि सलमान खान ही इस शो को होस्ट करें। हालांकि Bigg Boss OTT 3 को अनिल कपूर ने होस्ट किया था क्योंकि सलमान खान के पास डेट नहीं थी। ऐसे में अब मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार Bigg Boss 18 को सलमान खान ही होस्ट करेंगे। वेल दोस्तों, आपको क्या लगता है कि Shivani Kumari Bigg Boss 18 में अगर पहुंचती हैं तो वो अपना कमाल दिखा पाएंगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर बताएं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।